हेलो गाइस, इस वीडियो में हम देखेंगे best setting Nikon D5200 camera के लिए कि क्या आपके लिए फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी में बेस्ट सेटिंग रहेगी। आपने अगर ये कैमरा नया नया ख़रीदा है तो क्या आपको सेटिंग्स रखनी है ताकि आप बहुत ही अच्छे फ़ोटो और वीडियो बना पाओ। अगर आपके पास nikon का D5100 कैमरा है या D5300 कैमरा है या इवन D5500 या 5600 कैमरा है तो भी आप एग्जैक्टली यही वीडियो को फॉलो कर सकते हो, क्योंकि उनमें भी सेम यही मेनू सिस्टम होता है, एग्जैक्टली सेम ऐसे ही उसमें भी बटन होते हैं, तो एग्जैक्टली यही सेम सेटिंग उसमें भी आपकी काम आ जाएगी गाइस। ठीक है, तो अब वीडियो को हम शुरू करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो गाइस चैनल को subscribe कर लें, क्योंकि इस चैनल पे आपको हर एक कैमरे के इन डेप्थ रिव्यूज़ मिल जाने हैं, लेंसेज के रिव्यू मिल जाने हैं, फोटोग्राफी के सारे ट्यूटोरियल मिल जाने हैं और एकदम करेक्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, कोई भी आपको रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। उसके अलावा मेरे चैनल पे एक कॉन्टेस्ट भी चल रहा है जिसमें कि आपको nikon का D60 और D70 दो कैमरा आपको फ्री में मिल सकते हैं। उनको मैं गिव अवे कर रहा हूँ। जब चैनल पे 5000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मैं किन्हीं दो लकी सब्सक्राइबर को वो कैमरे गिव अवे करूँगा। उसके लिए करना क्या है यार, चैनल को subscribe करना है, मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और कुछ नहीं करना है आपको। ठीक है, तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ऊपर से जैसे nikon के सभी कैमरा में होता है, ये मोड डायल होता है। ठीक है, तो जब भी अगर आपको अच्छी फ़ोटो या अच्छी वीडियो बनानी है तो आप कोशिश कीजिए कि इसको आप या तो ए मोड पे यूज़ करें या फुली मैनुअल मोड पे। ठीक है, तो एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि जब आप फुली मैनुअल मोड पे होते हैं, जैसे अभी ये एम मोड पे है, तो फुली मैनुअल मोड में आप shutter speed, aperture और ISO सबको आप अपने आप से सेट कर सकते हैं। तो उससे आपको एक अच्छा कंट्रोल मिल जाता है कैमरे के ऊपर। अदरवाइज़ अगर आप ऑटो मोड पे शूट करोगे तो कैमरा हर चीज़ अपने आप डिसाइड करेगा, तो हो सकता है कि वो कुछ सेटिंग इतनी अच्छी ना रखे, तो उस वजह से आपका फ़ोटो इतना अच्छा नहीं आएगा और आपकी वीडियो भी इतनी अच्छी नहीं आएगी गाइस। और दूसरा, अगर आप एम यूज़ नहीं करते तो आप ए वाला मोड यूज़ करें, तो इसमें आप सिर्फ aperture की वैल्यू को सेट करेंगे और बाकी सारी सेटिंग कैमरा अपने आप एडजस्ट करेगा। ठीक है, और अगर आप एस मोड यूज़ करते हैं तो एस मोड में आप shutter speed को एडजस्ट करेंगे और बाकी सारी फीचर्स कैमरा अपने आप एडजस्ट करेगा। हाँ गाइस, और रही बात ISO की, तो आप ISO को ऑटो ISO पे डाल सकते हैं अपने कैमरा की सेटिंग में जाके। तो उससे ये होगा कि आपको सिर्फ aperture या shutter speed को ही सेट करना होगा, ISO की वैल्यू कैमरा अपने आप डिसाइड करेगा डिपेंडिंग ऑन कि क्या लाइटिंग सिचुएशन है आपके इन्वायरमेंट में। ठीक है गाइस, तो आपको समझ में आ गया कि या तो आप ए में शूट करिए या एम में शूट करिए मोड में। ठीक है, तो अभी हम ए वाले मोड को पिक करते हैं, क्योंकि ए मोड बिगिनर के लिए अगर आपने नया नया dslr लिया है तो आपके लिए थोड़ा आसान रहेगा, क्योंकि इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ aperture की वैल्यू को सेट करना है, बाकी आपको कोई भी सेटिंग को एडजस्ट नहीं करना है। ठीक है गाइस, तो आप इसको कैमरे को यहाँ पे ए मोड में डाल दीजिए और इसको ऑन कर लीजिए। ठीक है, अब हम देखते हैं पीछे स्क्रीन पे क्या हमारी सेटिंग नज़र आती है। ठीक है, ये आई वाला बटन दबाने से आपकी ये सारी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले हो जाएगी, ठीक है। तो अभी ये दिखा रहा है 4.2 की aperture की वैल्यू को। तो अब अगर आपको aperture की वैल्यू को कम ज़्यादा करना है तो ये आपको ये जो डायल दिख रहा है इसको आप घुमाएंगे तो कम ज़्यादा होगी। आप देखो अभी एफ एट होगी, मैंने बढ़ाया है, ठीक है। और हम कोशिश करेंगे कि अगर हम वीडियो या फ़ोटो शूट कर रहे हैं तो इस एफ वैल्यू को हम सबसे कम रखेंगे, क्योंकि अगर हम इसकी वैल्यू कम रखेंगे तो हमें ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर मिल जाएगा। इस सेटिंग में इस एफ की वैल्यू हमने सबसे कम कर दी 4.2, ठीक है। क्योंकि हमने इसको ए मोड पे डाला हुआ है तो कैमरा अपने आप ही डिसाइड करेगा कि क्या उसको shutter speed रखनी है, और इस लाइटिंग सिचुएशन के हिसाब से इसने एक बटा चालीस की shutter speed को रखा है। और ISO की वैल्यू मैंने ऑटो डाली हुई है, तो अभी की इस लाइटिंग सिचुएशन के हिसाब से इसने, अ, ISO की वैल्यू को 3200 रखा है, ठीक है। तो अगर हम अब कोई फ़ोटो क्लिक करेंगे तो वो फ़ोटो कुछ ऐसा आएगा, ठीक है। मैं इसमें फ़ोटो क्लिक करता हूँ, मैं लाइव व्यू को आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। तो let's see कि मैं इधर पे फोकस करता हूँ, यहाँ पे इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं और इसने काफ़ी अच्छा शार्प फ़ोटो क्लिक कर दिया है गाइस। तो आप देख सकते हैं, इसको मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। आप देखिए कितना क्लियर आपका फ़ोटो आया है, काफ़ी अच्छा फ़ोटो आया है, ठीक है, इस लाइटिंग सिचुएशन के हिसाब से गाइस। अब हम बात करते हैं अगर आपको मेनू में जाके ISO की सेटिंग को चेंज करना है तो आप कैसे करें। तो ये मेनू वाला बटन है, इसको मैंने दबाया और, अ, ये जो सेकंड नंबर का है शूटिंग मेनू, इसके अंदर हमें जाना है। इस वाले जो साइड में ओके और ये जो बटन है हम इनसे आगे पीछे जा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ISO सेंसिटिविटी सेटिंग, तो आप इसमें जाइए, ठीक है। तो यहाँ पे ऑटो ISO सेंसिटिविटी कंट्रोल, इसको आपको ऑन कर देना। अगर आप इसको ऑफ कर दोगे तो आपको हर बार खुद ही ISO की वैल्यू को सेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कैमरा अपने आप वो आपके लिए करे काम, तो आप इसको ऑन कर दीजिए, ठीक है गाइस। वैसे अगर आपको बेस्ट से बेस्ट फ़ोटो या वीडियो बनानी है तो उस केस में तो मैं हमेशा कहूँगा कि आप ISO की वैल्यू को ऑटो ना रखें और आप खुद ही उसको एडजस्ट करें। लेकिन बिगिनर के लिए ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि आपको इतनी सारी सेटिंग चेंज करनी पड़ेगी। तो अगर आपने नया नया कैमरा लिया है तो आप इसको ऑटो सेंसिटिविटी पर डाल दीजिए, फिर आपको सिर्फ और सिर्फ aperture और shutter speed इनको एडजस्ट करना होगा और बाकी काम आपका कैमरा अपने आप कर देगा गाइस, ठीक है। बाकी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मेनू में बहुत सारे ऑप्शन है, इतना ज़्यादा कुछ आपको घुसने की ज़रूरत नहीं है, तो आप इसको आप कर सकते हैं, ठीक है। अब हम वीडियो की बात कर लेते हैं।
और इसमें ये जो मिनिमम shutter speed है आप इसको एक बटा पचास कर दीजिए, ताकि अगर आप किट लेंस यूज़ कर रहे हो तो अगर कम से कम आपकी एक बटा पचास की shutter speed होगी तो आपका कैमरा शेक नहीं आएगा, ठीक है। और जो मैक्सिमम सेंसिटिविटी है, अगर आपके पास डी बावन सौ है या डी तिरपन सौ है तो आप बत्तीस सौ कर दीजिए, क्योंकि बत्तीस सौ से ऊपर इमेज में बहुत ज़्यादा ग्रेन्स आने लगते हैं, लेकिन बत्तीस सौ तक आपकी काफ़ी अच्छी फ़ोटो आ जाती है। तो आप इसको बत्तीस सौ कर दीजिए और मिनिमम shutter speed को एक बटा पचास कर दीजिए और इसको आप, तो फिर आपकी ऑटो ISO वाली सेटिंग एकदम बढ़िया काम करेगी, ठीक है गाइस। अब हम मूवी के लिए सेटिंग दिखाता हूँ आपको कि मूवी के लिए आपको क्या सेटिंग करनी है। तो इसी वाले ऑप्शन में आप नीचे जाइए तो आपको दिखेगा मूवी सेटिंग्स। तो मूवी सेटिंग के अंदर आप जाइए और इसमें आप फुल एचडी में शूट कर सकते हैं। तो आप जो मैक्सिमम क्वालिटी है सबसे ऊपर full H D fifty frame per second वाला इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए, इसमें आपको बेस्ट क्वालिटी मिलेगी। मूवी की क्वालिटी को आप हाई करिए, हाई क्वालिटी, ठीक है। और ये जो माइक्रोफोन है इसको आप नौ या दस के आसपास रखिए ताकि आपके माइक्रोफोन में बैकग्राउंड में ज़्यादा नॉइस ना आए, ठीक है। तो आप इसको ऑटो सेंसिटिविटी के बजाय माइक्रोफोन में मैनुअल सेंसिटिविटी वाला ऑप्शन चूज़ करिए और ये वैल्यू आपकी कम ज़्यादा हो सकती है, तो आप इसे नाइन पे कर दीजिए। नाइन पे एकदम आपको बढ़िया ऑडियो मिलेगी, ठीक है। उसके अलावा फिर ये जो सबसे इम्पोर्टेंट ऑप्शन है मैनुअल मूवी सेटिंग, इसको आपको ऑन करना है गाइस, ठीक है। अगर आपने इसको ऑफ कर दिया तो फिर आप जब मूवी रिकॉर्डिंग स्टार्ट करोगे कैमरा में तो तब आप ना तो shutter speed और ना आप aperture को एडजस्ट कर पाओगे। तो अगर आपने वो नहीं किया है, आपको लग रहा है कि आप आपने वीडियो स्टार्ट किया और आप उनको एडजस्ट नहीं कर पा रहे, तो उसका कारण ये है कि आपने इसको ऑन नहीं किया। तो मैनुअल मूवी सेटिंग को आपको ऑन करना है। आपने एक दफ़ा इसको ऑन कर दिया, उसके बाद आप मूवी वाले मोड में भी aperture, shutter speed सारी चीज़ों को आप एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है गाइस। तो बेसिकली आपको ये दो चीज़ें मेनली सेट करनी होती है अगर आपने नया नया कैमरा लिया है। बाकी सेटिंग मैं आपको स्क्रीन से ही करना दिखाऊंगा कि ऑटो फोकस और बाकी चीज़ें कैसे चेंज करनी है, ठीक है गाइस। अब हम वापस से फ़ोटो वाले इसमें लाइव व्यू से निकलते हैं। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आपको इस वाली स्क्रीन पे ये जो डिफरेंट सेटिंग्स वगैरह हैं इनको चेंज करना है तो इनके लिए आपको ये आई वाला बटन दबाना होता है, ठीक है। तो जो पहली वाली जो सेटिंग है ये है आपका कि आपको फ़ोटो किस क्वालिटी में चाहिए। तो अगर आपको रॉ में शूट करना है तो रॉ में तो आपको बेस्ट इमेज क्वालिटी मिलेगी, लेकिन अगर आपको रॉ वाले फ़ोटो शूट करने पसंद नहीं है तो उस केस में आप एक बार फिर से इसे दबाइए और इस पर इसको आप फाइन पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। तो फाइन में ये है आपके जेपैग वाले फ़ोटो की बेस्ट क्वालिटी लेगा, ठीक है। तो आप इसे फाइन में सेट कर दीजिए। अब ये जो दूसरी ऑप्शन है इमेज का साइज़, कि आप किस साइज़ की चाहिए, तो आप इसे सबसे मैक्सिमम साइज़ रखिए, ना स्मॉल मत रखना ना मीडियम रखना, मैक्सिमम लार्ज साइज़ आप रखना, ठीक है। अब ये वाला जो आपका कैमरा है इसमें आपकी ब्रैकेटिंग भी है। ब्रैकेटिंग में बेसिकली होता क्या है कि आप अलग अलग एक्सपोजर के मल्टीपल शॉट्स आप ले सकते हैं, तो उससे आपको एक एचडीआर वाली बढ़िया इमेज मिल जाती है गाइस, ठीक है। तो अगर आपको एचडीआर वाला शॉट लेना है तो ही आप इसको ऑन कीजिए, अदरवाइज आप इसको ऑफ रखिए। और ये जो एचडीआर है इससे आपको हाई डायनेमिक रेंज वाला फ़ोटो मिल जाता है। तो अगर आप जैसे लैंडस्केप वाले फ़ोटो मतलब नेचर के फ़ोटो ले रहे हो तो तब आप इसको ऑन कर सकते हैं। और अगर आप इसे ऑन कर रहे हैं तो आप इसे ऑटो पे डाल दें, तो उससे आपको इमेज में अच्छा डायनेमिक रेंज मिल जाएगा, ठीक है गाइस। और ये आपकी एक्टिव डी लाइटिंग है, इसको भी आप ऑटो पे डाल दीजिए, तो ये आपकी इमेज में जो एक्स्ट्रा बहुत ज़्यादा ब्राइट एरिया हो गए या आ, आ, बहुत से ज़्यादा जहाँ पे लाइट आती है क्लाउड्स वगैरह, तो ये उनको अच्छे से दिखाने की कोशिश करेगा अगर आप इसको ऑटो पे डाल देंगे, ठीक है गाइस। अब हम बात करते हैं वाइट बैलेंस की। तो वाइट बैलेंस बेसिकली होता क्या है कि आपका कैमरा आपकी लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से वाइट को वाइट दिखाने की कोशिश करता है। तो इसमें आपके डिफरेंट ऑप्शन होते हैं कि जैसे ये वाला इनकैंडेसेंट, ये तब है कि अगर आप घर के अंदर शूट कर रहे हैं, आपके पास पीली रोशनी है। ये वाला अगर आपके पास वाइट लाइट है, जैसे ट्यूब लाइट इंडिया में होती है, ये आप तब यूज़ करें। ये अगर आप धूप में शूट कर रहे हैं, ठीक है। ये आपका अगर आप छाया में शूट कर रहे हो, शेड में, ये अगर आपके बादल हैं, क्लाउडी है, तब ये तब है कि आप अगर फ्लैश को यूज़ कर रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर आपने ऑटो डाल दिया तो आपका कैमरा अपने आप सब कुछ डिसाइड कर लेगा। तो मैं इसको ऑटो पे छोड़ दूंगा, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद आप, आपका आ गया ऑप्शन ISO वाला। तो क्योंकि हमने इसको ऑटो ISO पे डाल दिया तो आपको इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, आपका कैमरा अपने आप डिसाइड करेगा कि क्या उसको ISO की वैल्यू रखनी है, ठीक है गाइस। अब ये वाला है आपका सेट पिक्चर कंट्रोल। तो इसमें बहुत सारे आपके प्रीसेट होते हैं। तो ये बेसिकली करता क्या है कि जैसे आपके इमेज में क्या कॉन्ट्रास्ट होंगे, कितना सैचुरेशन होगा, वो सब करता है। तो पहले वाला आपका स्टैंडर्ड होता है, फिर आपका न्यूट्रल होता है, फिर विविड होता है, फिर आपका ये मोनोक्रोम होता है, मोनोक्रोम यानी ब्लैक एंड वाइट, फिर आपका पोर्ट्रेट होता है, फिर आपका लैंडस्केप होता है। तो अगर आपको कुछ भी उसमें एक्स्ट्रा इफेक्ट नहीं डालना है, आपको एकदम नेचुरल फ़ोटो खींचना है, तो आप या तो स्टैंडर्ड को सिलेक्ट करो या फिर न्यूट्रल को सिलेक्ट करो। मैं कोशिश करता हूँ कि स्टैंडर्ड को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। स्टैंडर्ड को सिलेक्ट कर लिया, फिर अगर मेरे को कलर्स वगैरह कुछ बढ़ाने हुए बाद में तो लैपटॉप में डाल के एडिटिंग करके आप बढ़ा सकते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट वाला ऑप्शन आएगा ऑटो फोकस मोड का, ठीक है। सबसे ज़्यादा लोग इसी में कंफ्यूज होते हैं, तो हम इसके अंदर जाते हैं। तो इसमें आपके चार ऑप्शन मिल जाएंगे, A F A, auto servo A F, A F S, single servo A F, A F C, continuous servo A F, और चौथा मैनुअल फोकस। मैनुअल फोकस तो आप तब यूज़ करो अगर आपको लेंस को मैनुअली फोकस करना है, ठीक है। तो बेसिकली हम इन तीन ऑटो फोकस वाले ऑप्शन की बात करेंगे। तो ऑटो सर्वो ऑटो फोकस वाला आपको तब यूज़ करना है कि अगर आप चाहते हैं कि मतलब आपका जो सब्जेक्ट है उसकी आप ट्रैकिंग भी करें, मतलब कि आप जैसे वीडियो बना रहे हैं और आपके चेहरे की भी ट्रैकिंग हो या सब्जेक्ट की ट्रैकिंग हो, तो तब आप ये वाला ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
और दूसरा वाला ये है आपका सिंगल सर्वो एएफ। तो बेसिकली सिंगल सर्वो एएफ में आपका एक बार आपने फोकस लॉक कर दिया तो उसके बाद फोकस बार बार हिलेगा नहीं। तो ये ऑप्शन काफ़ी यूज़फुल हो जाता है कि जैसे मान लीजिए आपको वीडियो बनानी है तो आप इसको ए एफ ए वाले मोड में डाल दीजिए और एक बार आपने एक जगह फोकस लॉक कर दिया तो फिर वो पूरे पूरे वीडियो के दौरान उसी जगह पे फोकस लॉक रहेगा, इधर उधर फोकस की हंटिंग नहीं होगी ना फोकस का नॉइज़ आएगा। तो उस मामले में ये अच्छा है। तो अगर आपको यूज़ करना है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं अगर आप खुद की वीडियो वगैरह बना रहे हो और आपको फोकस नहीं हिलाना। फिर आपका ये कंटिन्यूस सर्वो एएफ। तो इसमें आपका कैमरा कंटिन्यूसली आपको या सब्जेक्ट को ट्रैक करेगा। जैसे आपको स्पोर्ट्स फोटोग्राफी करनी है, कोई इंसान बहुत ज़्यादा चल रहा है तो आपने उसके ऊपर फोकस लॉक कर दिया और फिर आपका कैमरा उस इंसान को बार-बार ट्रैक करेगा कि अगर वो इधर से उधर जाता है तो आपका कैमरा उसको ट्रैक करेगा फोकस को, तो आपका फोकस काफ़ी इधर उधर हिलेगा। लेकिन अगर आप वीडियो का काम कर रहे हो तो ये इतना अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि आपका लेंस बहुत ज़्यादा इन एंड आउट हंटिंग करेगा और उसमें आपका फिर वीडियो में नॉइज़ भी आएगा, ठीक है। और अगर आप फोटोग्राफी कर रहे हो तो तब आप ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। पर्सनली जो मेरा फेवरेट है, मैं आपका ए एफ एस वाला यूज़ करता हूँ। इसमें होता क्या है कि आप एक जगह आप अपना फोकस को फिक्स कर सकते हो, तो इससे आपकी वीडियो भी बहुत शार्प आती है और फ़ोटो भी शार्प आती है। तो अगर आप नए फोटोग्राफर हैं तो आप इसको ए एफ एस वाले मोड पे डाल दीजिए। तो हमने इसको ए एफ एस पे सेट कर दिया, ठीक है, आप देख सकते हैं ए एफ एस। अब आ गया कि आपका एरिया कौन सा होगा ऑटो फोकस का, तो आप देख सकते हैं एक हो गया सिंगल पॉइंट ए एफ और दूसरा हो गया ऑटो एरिया ए एफ। तो अगर आपने ऑटो एरिया ए एफ यूज़ किया है तो आप खुद कभी भी सेलेक्ट नहीं कर पाओगे फ़ोटो में कि मुझे क्या ऑटो फोकस रखना है। तो मान लीजिए आपके फ्रेम में मतलब चा, चार पांच चीज़ें हैं, जैसे आपने पाँच छः फूलों के पेड़ हैं, तो तब आपका कैमरा कंफ्यूज हो जाएगा कि मैं किस पौधे पे या पत्ते पे फोकस करूं। तो इसलिए आपको करना क्या है, आप सिंगल पॉइंट ए एफ को सिलेक्ट करो। सिंगल पॉइंट ए एफ को आप सिलेक्ट करोगे तो आप एग्जैक्टली जिस जगह पे आपको फोकस को रखना है, आपको मान लो पेड़ की एक पर्टिकुलर पत्ती पे या टहनी पे जिस जगह पे आपको फोकस रखना है वहाँ पे उसको फोकस को रख सकते हो। और फोकस को मूव अराउंड करने के लिए आपका ये डायल होता है जिससे आप फोकस पॉइंट को मूव अराउंड कर सकते हो और जहाँ रखना है वहाँ कर सकते हो। अगर आप इंसानों की पोर्ट्रेट फ़ोटो ले रहे हो तो उसमें आप उसके चेहरे पे या आंखों पे वो सिंगल ऑटो फोकस पॉइंट रख सकते हो गाइस, ठीक है। अब हम अगली सेटिंग पे चलते हैं। अब ये हो गया मीटरिंग, ठीक है। ये मीटरिंग में होता क्या है कि आपका कैमरा जो उसमें लाइट आ रही है उसको मीटर करके एक्सपोजर को तैयार करता है। तो आपकी जो मैट्रिक्स मीटरिंग होती है इसमें आपको पूरे के पूरे सीन में जो लाइटिंग कंडीशन होती है हर एक चीज़ को वो देख के आपका एक्सपोजर तैयार करता है, ठीक है।
और जो दूसरी वाली हो गई आपकी सेंटर वेटेड मीटरिंग, तो इसमें जो सेंटर में जो आपकी ऑब्जेक्ट होगी उस पर जो लाइट पड़ रही है उसके अकॉर्डिंग वो एक्सपोजर को तैयार करेगा। और तीसरी होगी स्पॉट मीटरिंग, इसमें आपने जिस जगह पे अपना फोकस पॉइंट रखा है उस जगह पे जो लाइट पड़ रही है उसके अकॉर्डिंग वो एक्सपोजर को तैयार करेगा। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि कब आपको कौन सा मीटिंग मैट्रिक्स, कब आपको कौन सा मीटरिंग मोड रखना है। तो आप ये पहले वाला जो मैट्रिक्स मीटरिंग तब रखें कि अगर आप लैंडस्केप फोटोग्राफी कर रहे हो कि आपके सीन में बादल भी हैं, घर भी हैं, डार्क एरिया भी हैं और बहुत ज़्यादा ब्राइट एरिया भी हैं, तो तब आप ये वाला पहले वाला ऑप्शन चूज़ करें, ठीक है। आप सेंटर वेटेड तब यूज़ करें कि जब आपके बीच वाला जो एरिया है उसमें ही ज़्यादा लाइटिंग कंडीशन है, कि मतलब कि आप चाहते हैं कि जो बीच में सब्जेक्ट है मेन आपके या कोई भी ऑब्जेक्ट है उस पर जो लाइट पड़ रही है उसके अकॉर्डिंग आपका एक्सपोजर हो, तो ये तब रखिए। लेकिन अगर आप पोर्ट्रेट फोटोग्राफी कर रहे हैं, आप इंसान का फ़ोटो ले रहे हैं, तो तब आप स्पॉट मीटरिंग को यूज़ करिए और उसके चेहरे पे ऑटो फोकस यूज़ करिए। तो उससे होगा क्या कि जब उसके चेहरे पे ऑटो फोकस पॉइंट होगा तो चेहरे पे जो लाइट पड़ रही है उसके अकॉर्डिंग वो एक्सपोजर तैयार करेगा, तो इंसान का चेहरा एकदम क्लियर नज़र आएगा। तो इसलिए उस केस में अगर आप इंसानों की फ़ोटो ले रहे हैं पोर्ट्रेट, तो आप स्पॉट मीटरिंग यूज़ करिए। तो अभी इस केस में क्योंकि हम घर के अंदर शूट कर रहे हैं, इधर उधर कुछ ऑब्जेक्ट है, तो मैं सेंटर वेटेड मीटरिंग या मैट्रिक्स मीटरिंग भी यूज़ कर सकता हूँ। तो इस केस में मैं अभी मैट्रिक्स मीटरिंग को यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है गाइस। अब हम चलते हैं अगली सेटिंग में। तो ये वाली सेटिंग तो आपकी फ्लैश के लिए है, तो अगर आप फ्लैश यूज़ कर रहे हैं तो फ्लैश का कॉम्पनसेशन आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम ये लास्ट सेटिंग पे आते हैं, एक्सपोजर कॉम्पनसेशन। तो ये सेटिंग आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली एक्सपोजर कॉम्पनसेशन में होता क्या है कि जो आपकी एक्चुअल इमेज आ रही है, अगर आपको लग रहा है कि मेरी इमेज ज़्यादा ब्राइट है तो आप इसको नेगेटिव में ले जा सकते हैं। जैसे माइनस पॉइंट ज़ीरो सेवन पे ले जाएंगे तो वो पॉइंट सेवन टाइम कम ब्राइट हो जाएगी इमेज, ठीक है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपकी इमेज कम डार्क आ रही है, तो उस केस में आप इसे पॉजिटिव में ले जाइए। अगर डार्क है तो आप वो की इमेज थोड़ी ब्राइट हो जाएगी इससे, ठीक है। तो ये तब यूज़फुल होता है कि आपने सारी सेटिंग सही कर दी लेकिन कैमरा फिर भी कई बार करेक्टली इमेज को एक्सपोज नहीं कर पा रहा है, वो थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है, तो उस केस में आप एक्सपोजर कंपनसेशन को यूज़ कीजिए। अगर आपने इसकी वैल्यू ज़ीरो रखी है तो कैमरा अपने आप खुद डिसाइड करेगा जो करेक्ट एक्सपोजर होगा। कैमरे का अगर एक्सपोजर आपको सही नहीं लगता है, कैमरे ने अगर ज़्यादा ओवर एक्सपोज कर दिया तो तब आप इसको नेगेटिव में ले जाइए वैल्यू को, लेकिन अगर कैमरे ने अंडर एक्सपोज किया, डार्क इमेज दी है, तब आप इसको पॉजिटिव में ले जाइए जाए गाइस। तो बेसिकली ये सारी सेटिंग आप यहाँ पे आई वाला बटन को दो बार दबा के यहाँ से सब कुछ आप चेंज कर सकते हैं। और वो जो एक दो जो इम्पोर्टेंट सेटिंग्स थी वो मैंने आपको बता दिया कि जो मेनू के अंदर जाके आप चेंज कर सकते हैं। आपको यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी जिसमें लोग कहेंगे यार best setting for this, best setting कि D5100 की बेस्ट सेटिंग, इस वाले कैमरे की फ़लान की best setting. Guys best setting कुछ नहीं होती, जो आपकी सेटिंग है ये हमेशा चेंज होगी। अब देखो मैं लेंस का लेंस को आगे घुमाऊंगा तो मैं एक बार लाइव व्यू में डाल देता हूँ इसको, तो आप देख सकते हैं कि एक बटा तीस इसकी वो दिख रही है shutter speed, ठीक है। और इसकी जो aperture की वैल्यू 4.5 दिख रही है और ISO की वैल्यू ये दिख रही है, ठीक है। अगर मैं इस कमरे में लाइट को बंद कर दूंगा तो देखना ये सारी चीज़ें चेंज हो जाएंगी। अब देखो इसने, मैंने एक पीछे जो लैंप था उसको बंद कर दिया तो इसने कमरे में थोड़ा इसको लगा कि अभी अंधेरा है, तो इसने अपने आप shutter speed को कम कर दिया ताकि कैमरे को करेक्ट एक्सपोजर मिल सकेगा। अब मैं इस लाइट को, पीछे वाली लाइट को ऑन करूँगा तो कैमरे में अच्छी लाइट आएगी, तो इसने देखो अपने आप ही shutter speed को बढ़ा दिया, ठीक है। और ऐसे ही अगर मैं इस लेंस को आगे एक्सटेंड करूँगा देखो तो इसने aperture की वैल्यू को भी बढ़ा दिया। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि कोई भी बेस्ट सेटिंग नहीं होती गाइस, कि ऐसा नहीं है कि यार मैंने आपको बता दिया कि भाई आप एक बटा इतने की सेटिंग रखो, aperture की ये वैल्यू रखो, ISO की ये वैल्यू रखो, तो उससे आपको एक बढ़िया इमेज मिल जाएगी। सेटिंग आपकी लाइटिंग सिचुएशन के हिसाब से चेंज होती है। तो अभी मैं जैसे घर के अंदर शूट कर रहा हूँ तो घर में इतनी अच्छी लाइटिंग सिचुएशन नहीं है, तो इसलिए इसको कम shutter speed मिल रही है। लेकिन अगर मैं यही चीज़ मैं दिन में या धूप में शूट करूँगा तो कैमरे को ज़्यादा लाइट मिलेगी, तो तब ये आपकी shutter speed की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है। और आपकी ISO की वैल्यू कम होगी क्योंकि आपको ज़्यादा लाइट मिल रही है, तो आपको हाई ISO पे शूट नहीं करना पड़ेगा, आपको क्लीन इमेजेस मिल जाएगी गाइस, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे डिफरेंट सेटिंग चेंज करनी है। तो अब मैं आपको एक फ़ोटो लेके दिखा देता हूँ। तो अभी की लाइटिंग सिचुएशन के हिसाब से ये सेटिंग बन रही है इसकी। तो मैं सामने जो आ, ये रखा है पेन होल्डर, इसको इसका मैं फ़ोटो लेता हूँ। तो अभी एक बटा पच्चीस की shutter speed मिल रही है और ISO इसको बत्तीस सौ का मिल रहा है और फाइव पॉइंट सिक्स का इसको aperture मिल रहा है। तो मैंने एक फ़ोटो क्लिक कर दिया गाइस, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये फ़ोटो कैसा आया है। तो मैं इसको आपको जूम करके दिखा देता हूँ फ़ोटो को। तो आप देख सकते हैं काफ़ी क्लियर और शार्प फ़ोटो आया है, सारी चीज़ बहुत अच्छे से नज़र आ रही है इसमें, ठीक है गाइस। अब मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि इसी कैमरे से आपको वीडियो अगर शूट करनी है तो कैसे करें। तो आप देख पाएंगे अभी ये कैमरे का मोड डायल है, तो आपको दिख रहा होगा कि अभी ये ए वाले मोड पे है। इसको आप एम मोड पे भी डाल सकते हैं। अगर आप वीडियो का काम कर रहे हैं तो मैं कहूँगा कि आप इसको एम मोड पे डालें, ठीक है, क्योंकि उसमें आप shutter speed और aperture दोनों को एडजस्ट कर पाएंगे गाइस, ठीक है। आपने इसको एम मोड पे डाल दिया तो आप ये ऊपर रेड कलर का बटन देख रहे हैं, तो जब आप इस बटन को दबाएंगे तो तब आपकी रिकॉर्डिंग की वैल्यू स्टार्ट हो जाएगी गाइस, कैमरे में रिकॉर्डिंग। और ये जो आपको दिख रहा है ये ये नोब आप इसको जब फ्लिक करते हैं तो इससे आपका लाइव व्यू ऑन या ऑफ होता है। तो अगर मैंने इसको किया तो अब बंद हो गया, इसको मैं दोबारा करूँगा तो ऑन हो जाएगा, ठीक है गाइस।
और आप ये वाला जो प्लस माइनस का बटन देख रहे हैं, ये बटन के बारे में भी बता देता हूँ। अगर आपको फुली मैनुअल मोड में, जैसे कि अभी मैं फुली मैनुअल मोड में हूँ, तो मुझे अपनी इसकी वैल्यू एडजस्ट करनी है aperture की, तो मैं ये जो ऊपर वाला प्लस माइनस का बटन दबाऊंगा और ये डायल घुमाऊंगा तो उससे मेरे aperture की वैल्यू चेंज हो जाएगी। एक बार मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो अब मैंने इस प्लस माइनस के बटन को दबाया और मैं इस डायल को घुमा रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं aperture की वैल्यू चेंज हो रही है, ठीक है। लेकिन जब मैं फुली मैनुअल मोड में हूँ, एम मोड में, सिर्फ इस डायल को घुमाऊंगा तो उससे shutter speed चेंज होगी। आप देख सकते हैं shutter speed चेंज हो रही है। तो अभी अगर आप वीडियो की बात करें तो जैसे अगर आप इंडिया में घर के अंदर इंडोर सिचुएशन में शूट कर रहे हैं, अगर आपके पास पीली लाइट है, वाइट लाइट है या कोई भी वैसा आर्टिफिशियल लाइट है, तो आप जो कैमरे की जो shutter speed है वो एक बटा पचास रखें या फिर एक बटा सौ रखें, तो ठीक है। तो कम से कम आपको एक बटा पचास तो अपनी shutter speed रखनी है। उसका कारण यह है, मैं आपको बता देता हूँ कि ये सेटिंग आपको इसलिए रखनी है कि अगर आप एक बटा साठ रखेंगे तो बेसिकली इंडिया में होता क्या है कि जो आपकी जो लाइट्स वगैरह है वो 50 हर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी पे रन करते हैं आपकी, ठीक है। तो अगर आप उसकी वैल्यू को ज़्यादा रखोगे, 50 के मल्टीपल में नहीं रखोगे, आप या तो 50 रखो या 100 रखो या फिर 200 रखो, लेकिन अगर आप नहीं रखोगे तो आपकी वीडियो में फ्लिकरिंग वाला इफेक्ट आएगा कि आपकी, जैसे कई बार आप देखते हैं ना कंप्यूटर की स्क्रीन फ्लिप फ्लिकर सी करती है वीडियो में, ये तो आपकी ये जो पीछे जो लाइट्स वगैरह हैं वो फ्लिकर करेंगी। तो इसलिए आप जो इसकी वैल्यू है इसको एक बटा पचास रखिए shutter speed की, ठीक है। aperture की आप वैल्यू जो आपको मिल रही है वो रख दीजिए। तो अभी जब क्योंकि मैं ये किट लेंस यूज़ कर रहा हूँ तो इसलिए मेरे को इसमें aperture की वैल्यू ज़्यादा कम नहीं मिल पाएगी, तो मैं aperture की वैल्यू को ज़्यादा से ज़्यादा 3.5 तक ले जा सकता हूँ। लेकिन अगर आपके पास nikon का 50 एम एम एफ वन पॉइंट एट वाला primelens है तो उसमें आप इसको 1.8 तक भी ले जा सकते हैं गाइस, ठीक है। तो इन दो वैल्यू को आपने सेट कर दिया और आप देख सकते हैं ISO की वैल्यू तो कैमरा अपने आप ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर ही रहा है। तो अब आप लाइव व्यू को ऑन कर सकते हैं वीडियो मेकिंग का काम स्टार्ट करने के लिए। लेकिन गाइस इसमें क्योंकि हमने फुली मैनुअल इसको सेटिंग डाल दी थी तो वीडियो में आप कोशिश करना कि आप ISO को मैनुअली सेट करें, तो आप देख सकते हैं। तो अब मैंने ISO की वैल्यू को 3200 सेट कर दिया है, ठीक है। तो एक बटा पचास मेरी shutter speed है, 3.5 मेरा aperture है और ISO की वैल्यू मैंने 3200 सेट कर दी है। अगर मैं ये तीन चीज़ें सेट कर दूंगा तो इससे होगा क्या कि मैंने जिन जिन तीन चीज़ों से इमेज में एक्सपोजर बनता है तीनों को सेट कर दिया। अब मेरी लाइटिंग कंडीशन चेंज नहीं होगी, भले ही मैं चाहे इधर उधर मूव अराउंड करूँ, फिर भी मेरी हमेशा जो एक्सपोजर है वो एक जैसा रहेगा, मेरा जो चेहरा है वो हमेशा एक जैसा दिखेगा।
तो वीडियो में अगर आप ऑटो ISO यूज़ कर रहे हो तो वो इतना सही नहीं है। फोटोग्राफी में आप बेशक ऑटो ISO को यूज़ करो, वीडियो में ना करो। वीडियो में आप ISO की वैल्यू एक जगह फिक्स कर दो ताकि आपको हर बार हर कंडीशन में एक जैसा एक्सपोजर मिले। ऐसा ना हो कि यार ऑटो ISO के चक्कर में कभी आपका चेहरा डार्क दिख रहा है, कभी वो बहुत ज़्यादा ब्राइट दिख रहा है, लाइटिंग कंडीशन चेंज हो रही है। तो इसलिए आप ISO को खुद ही फिक्स करिए वीडियो में, ठीक है। अब ये तीनों चीज़ें फिक्स हो गई हैं गाइस। तो अब मैं ये जो रिकॉर्डिंग वाला जो ऊपर का बटन है इसको दबा देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं अभी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है यहाँ पे, और ई सी रेड कलर का लिखा हुआ आ रहा है और टाइम भी चल रहा है गाइस। और ये वाला जो आपका कैमरा है इसमें आप 20 मिनट की एक क्लिप बना सकते हैं एक वक्त में। तो अगर आपको लेट से आधे घंटे की लगातार वीडियो बनानी है तो तब इस कैमरे में एटलीस्ट नहीं बन पाएगी, तो आपको 20 मिनट के बाद दोबारा से वीडियो को रीस्टार्ट करना पड़ेगा। लेकिन 20 मिनट भी काफ़ी होते हैं यार, अगर आपको बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो बनानी है तो आप उसको दो हिस्सों में बना सकते हो, फिर अपने लैपटॉप में डाल के उसको ज्वाइन करके एक लंबा वीडियो आप डाल के अपलोड कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे माइक्रोफोन की लेवल भी दिखा रहा है नाइन नाइन पे मैंने सेट किया। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा कर दोगे तो आपका वीडियो में वो जो बैकग्राउंड में माइक का नॉइज़ आता है वो आएगा, तो इसको आप नाइन के आसपास रखोगे तो काफ़ी अच्छी आपको ऑडियो कैप्चर होगी। और ये जो आपका D5100 camera है ये काफ़ी अच्छा कैमरा है, मैं एक बार दिखा देता हूँ। इसमें आप माइक भी कनेक्ट कर सकते हो यहाँ पे, तो काफ़ी अच्छी ऑडियो आप इससे रिकॉर्ड कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं ये माइक कनेक्ट करने का पोर्ट है, उसके अलावा एच डी एम आई का भी पोर्ट है, यू एस बी पोर्ट भी है और जी पी एस के लिए भी पोर्ट है। यार इसमें इतनी कनेक्टिविटी फीचर है, बहुत ही बेहतरीन कैमरा है, वीडियो भी ज़बरदस्त लेता है, फ़ोटो भी ज़बरदस्त लेता है, इसमें सारे काम हो जाते हैं आपके गाइस। तो गाइस मैंने आपको इस कैमरे का पूरा ओवरव्यू दे दिया है कि कैसे फ़ोटो खींचने हैं आपको और कैसे आपको वीडियो बनानी है, क्या-क्या इम्पोर्टेंट सेटिंग है। आपको सारी सेटिंग के बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है, जो सेटिंग आपके काम की है उसको जानो यार, वरना मीनू के अंदर आपको हज़ारों सेटिंग मिल जाएंगी यार, इतनी सारी सेटिंग है। आपको जो आपके काम की सेटिंग है सिर्फ आप उनको जानने की कोशिश कीजिए, बहुत ज़्यादा सारी सेटिंग में घुसने की ज़रूरत नहीं है। dslr अगर आपको सीखना है बेसिक सेटिंग आनी चाहिए और उन्हीं से आप बहुत अच्छा फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी दोनों कर सकते हो। जो चीज़ आपको ज़रूरत है बस उसको सीखो, ठीक है गाइस। तो यार चैनल को subscribe करना, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, आप लोगों को ऐसे ही सपोर्ट मिलेगा तो हम आगे ले जाएंगे इस चैनल को बहुत आगे। और अगर आपको और किसी कैमरे के ट्यूटोरियल वगैरह चाहिए तो वो भी मैं जल्दी ही बना के डालूंगा। जो जो मेरे पास कैमरा है सबके ट्यूटोरियल मैं बना के डालूंगा। मैंने डी इकतीस सौ का भी ट्यूटोरियल डाला है। तो डी इकतीस सौ का जो ट्यूटोरियल है उसको आप डी थर्टी टू हंड्रेड और थर्टी थ्री हंड्रेड के लिए भी यूज़ कर सकते हो या थर्टी फोर हंड्रेड के लिए, क्योंकि वो चारों कैमरे में मेनू सिस्टम और सेटिंग ऑलमोस्ट एक जैसी है। और ये जो आज का जो ट्यूटोरियल है, इस वाले ट्यूटोरियल को आप डी इक्यावन सौ, डी पाँच हज़ार या डी तिरपन सौ या डी पचपन सौ और छप्पन सौ उनके लिए भी आप आराम से इनको यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी गाइस। और कोई भी क्वेश्चन हो आप यहाँ पे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो, इंस्टाग्राम पे जाओ यार, मेरे को फॉलो करो। और फिर हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए कैमरे के साथ गाइस।